पिछले अध्याय में हमने शीत युद्ध शीत युद्ध का अर्थ, उसकी विभिन्न परिभाषाएँ और उसके कारणों पर चर्चा की थी। कारणों पर चर्चा को हमने तीन भागों में बांटा था। पहले थे सामान्य कारण, दूसरा है अमेरिका के विरुद्ध सोवियत संघ की शिकायतें और तीसरा है सोवियत संघ के विरुद्ध अमेरिका की शिकायत। जिसमें से पहला कारण सामान्य कारणों पर हमने हमारे पिछले अध्याय में चर्चा की थी। आज हम अमेरिका के विरुद्ध सोवियत संघ की शिकायतों पर चर्चा करें। सबसे पहला इसमें द्वितीय मोर्चे का प्रश्न। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जब अमेरिका और सोवियत संघ ध्रुवी राष्ट्रों से लड़ रहे थे, तभी उनके बीच दूसरा मोर्चा खोलने पर मतभेद पैदा हो गए। इसने आगे चलकर उनके बीच अविश्वास को और बढ़ा दिया। जब हिटलर के नेतृत्व में जर्मनी की सेना सोवियत संघ की भूमि में आक्रमण कर घुस गई और जनधन को नष्ट करने लगी तो स्टालिन ने मित्र राष्ट्रों अमेरिका तथा ब्रिटेन से अनुरोध किया कि वे पश्चिमी यूरोप में हिटलर के विरुद्ध दूसरा मोर्चा खोल दें। एक मोर्चे पर यूएसएसआर खुद लड़ ही रहा था। स्टालिन चाहते थे कि यदि पश्चिम में मोर्चा खुल गया तो रूसी भूमि पर जर्मन सेना के जमाव व प्रहार में कमी आएगी, क्योंकि जर्मनी का ध्यान दो तरफ़ बट जाएगा। किंतु अमेरिकी राष्ट्रपति रूजवेल्ट व ब्रिटिश प्रधानमंत्री चर्चिल स्टालिन के इस अनुरोध को बारंबार टालते रहे। इसके अलावा जब 1944 के प्रारंभ में दूसरा मोर्चा खोलने की योजना बनने लगी तो चर्चिल ने यह योजना सामने रखी कि ब्रिटेन और अमेरिका की सेना फ्रांस की तरफ़ से नहीं, वरन बाल्कन द्वीप समूह से यूरोप में उत्तर की ओर आगे बढ़े, ताकि सोवियत संघ की सेना पूर्वी यूरोप में आगे न बढ़ सके। रूजवेल्ट चर्चिल की इस योजना से सहमत थे। ऐसी विलंबकारी चाल से सोवियत संघ को अमेरिकी मैत्री के प्रति शंका उत्पन्न हो गई। बैली कहते हैं कि दूसरा मोर्चा खोलने में पश्चिमी राष्ट्रों की इस विलंबकारी नीति के कारण क्रेमलिन सोवियत संघ में यह संदेह जड़ पकड़ गया कि पश्चिमी राष्ट्र जो युद्ध के बाद एक शक्तिशाली सोवियत संघ की संभावनाओं से भयभीत हैं, युद्ध के अखाड़े में कूदने से पूर्व रूस को पूर्ण आहत और शक्तिहीन देखना चाहते हैं। वेदायास ने इसी विश्लेषण में कहा है कि अमेरिका और ब्रिटेन ने खूब सोच समझकर तथा जानबूझकर ये देरी की ताकि जर्मनी किसी तरह रूस की साम्यवादी व्यवस्था का काम तमाम कर दे।
दूसरा है अमेरिका द्वारा परमाणु बम का रहस्य गुप्त रखना। इस बात ने भी सोवियत संघ को चिंतित कर दिया और कहीं ना कहीं अमेरिका पर अविश्वास करने के लिए बाध्य किया। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जब अमेरिका ने जापान के हिरोशिमा और नागासाकी नगरों पर परमाणु बम गिरे या गिराए तो सोवियत संघ को इस बात पर अत्यंत आश्चर्य हुआ, क्योंकि अमेरिका ने उसके पास परमाणु बम होने का रहस्य उससे छिपाए रखा, जबकि ब्रिटेन और कनाडा ने यह बता दिया था। इससे अमेरिका और सोवियत संघ की मित्रता अविश्वास में चली गई और दोनों में शीत युद्ध का मार्ग प्रशस्त हुआ। तीसरा है रूस को मिलने वाली सहायता पर रोक। रूस उसकी क्षतिपूर्ति मांगों के विरोध के कारण अमेरिका से पहले ही नाराज था। लैंड लीज अधिनियम के तहत सोवियत संघ को दी जाने वाली अमेरिकी आंशिक सहायता से वह संतुष्ट नहीं था, किंतु जब अमेरिकी राष्ट्रपति ट्रूमैन ने यह आंशिक सहायता भी बंद कर दी तो सोवियत संघ एकाएक बौखला गया। स्वाभाविक था कि यह घटना अमेरिका तथा सोवियत संघ में चल रहे शीत युद्ध की तीव्रता को और बढ़ाती। चौथा, इसमें पोलैंड व बाल्टिक देशों में रूस विरोधी अमेरिकी कदम। रूस का मानना था कि जब उसने पोलैंड व बाल्टिक देशों की अपनी भूतपूर्व भूमि पर अधिकार किया तो अमेरिका को चाहिए था कि वह इन परिवर्तित स्थितियों को मान्यता देता। इसके विपरीत अमेरिका ने ब्रिटेन के साथ मिलकर पोलैंड की लंदन स्थित रूस विरोधी निर्वासित सरकार को मान्यता प्रदान कर दी। इसके अतिरिक्त उन्नीस सौ उनतालीस में जब सोवियत संघ ने लेनिनग्राद की सुरक्षा के लिए फिनलैंड से भूमि का छोटा टुकड़ा प्राप्त करना चाहा तो अमेरिका, ब्रिटेन तथा फ्रांस जैसे पश्चिमी राष्ट्रों ने ऐसे कदम उठाए जो कभी भी युद्ध भड़का सकते थे। जितने दिनों तक द्वितीय महायुद्ध चलता रहा, अमेरिका ने बाल्टिक देशों जैसे लाटविया, लिथुनिया, एस्थोनिया के वाशिंगटन स्थित दूतों को मान्यता दिए रखा। तीसरा और अंतिम कारण, सोवियत संघ के विरुद्ध अमेरिका की शिकायत है। क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया कि शीत युद्ध शीत युद्ध के अंतर्गत अमेरिका और यूएसएसआर के मध्य परस्पर तनाव की स्थिति चल रही थी और दोनों एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगा रहे थे। इसी श्रृंखला के अंतर्गत हमने पहले सामान्य कारण देखे, दूसरे में हमने देखा कि सोवियत संघ की अमेरिका के विरुद्ध क्या शिकायतें थी। अब हम देखेंगे कि सोवियत संघ के विरुद्ध अमेरिका की क्या शिकायतें हैं। पहला इसमें रूस द्वारा याल्टा समझौते का उल्लंघन। 1945 के याल्टा सम्मेलन में अमेरिका, ब्रिटेन और सोवियत संघ के बीच हुए समझौते कि कुछ कारण निम्न प्रकार है। पहला है, पोलैंड में सोवियत संघ द्वारा संरक्षित लुली, लुबलिन शासन और पश्चिमी देशों द्वारा संरक्षित शासन के स्थान पर स्वतंत्र और निष्पक्ष निर्वाचन पर आधारित एवं प्रतिनिध्यात्मक सरकार द्वारा स्थापित किया जाएगा। नए पोलैंड से पूर्व में रूसी भाषा, भाषी क्षेत्र कर्जन रेखा के आधार पर पृथक कर दिए जाएँगे, परंतु पश्चिम में मुआवजे के रूप में उसे कुछ जर्मन भूमि प्रदान की जाएगी। जबकि सोवियत संघ ने पोलैंड की जनता पर अपने द्वारा संरक्षित लुबलिन शासन को लादने का प्रयत्न किया। उसने अनेक दलों के नेताओं को जेल में ठूस दिया। जब अमेरिका तथा ब्रिटेन के प्रेक्षकों ने पोलैंड में प्रवेश कर स्थिति का जायजा लेने की इच्छा प्रकट की तो उन्हें इसकी इजाज़त नहीं दी गई। दूसरा है, सोवियत संघ ने हंगरी, बुल्गारिया, रोमानिया और चेकोस्लोवाकिया में भी युद्ध विराम समझौते और याल्टा व पोट्सडैम सम्मेलन की संधियों का उल्लंघन किया। उसने पूर्वी यूरोप के देशों में लोकतंत्र की पुनर्स्थापना करने में मित्र राष्ट्रों के साथ रहने से मना कर दिया। तीसरा, इसमें सोवियत संघ ने यह वचन दिया कि वह चीन की सरकार को मान्यता देगा, बाह्य मंगोलिया में भी यथास्थिति का पालन करेगा और एक चीनी रूसी कंपनी द्वारा मंचूरियाई रेलवे के संयुक्त संचालन की शर्तों के साथ जर्मनी के आत्मसमर्पण के तीन माह के भीतर जापान के विरुद्ध युद्ध में सम्मिलित होगा। लेकिन विश्व युद्ध के समाप्त होते ही रूस ने अपने किए वादों से मुकरना शुरू कर दिया। जापान के विरुद्ध युद्ध में सम्मिलित होने में उसने अनिच्छा ही प्रकट नहीं की, बल्कि मित्र राष्ट्रों को साइबेरियाई अड्डों की सुविधा उपलब्ध कराने में भी आनाकानी की। और मंचूरिया में स्थित रूसी सेना ने 1946 के आरंभ में राष्ट्रवादी सेनाओं को वहां प्रवेश तक नहीं करने दिया, जबकि साम्यवादी सेनाओं को प्रवेश संबंधी सभी सुविधाएँ देकर वह संपूर्ण युद्ध सामग्री भी छोड़ दी, तो जापानी सेना भागते समय छोड़ गई थी। इस प्रकार सोवियत संघ द्वारा याल्टा समझौते की व्यवस्थाओं के उल्लंघन ने शीत युद्ध रूपी आग की लपेट को और तेज कर दिया। दूसरा है रूस द्वारा बाल्कन समझौते का उल्लंघन। रूसी लाल सेना जहां कहीं भी जाती वह साम्यवादी तत्वों को प्रोत्साहन समर्थन देती। इससे अमेरिका, ब्रिटेन तथा उसके मित्र राष्ट्रों की चिंता स्वाभाविक थी। इस मतभेद को लेकर उनके बीच बाल्कन समझौता हुआ, जिसके तहत सोवियत संघ ने चर्चिल के पूर्वी यूरोप के विभाजन के प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया। ब्रिटेन ने बुल्गारिया तथा रोमानिया में सोवियत प्रभुत्व को स्वीकार किया तो सोवियत संघ ने यूनान में ब्रिटेन का प्रभुत्व। हंगरी तथा युगोस्लाविया के बारे में तय हुआ कि हंगरी में दोनों का संयुक्त प्रभाव रहेगा, किंतु द्वितीय विश्व युद्ध के समाप्त होते ही रूस ने खुलकर यूनान में साम्यवादी छापेमारों को भेजा और साम्यवादी शासन स्थापित करने का एक असफल प्रयास किया।
तीसरा, रूस द्वारा ईरान से अपनी सेनाएँ हटाने से मना करना। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान सोवियत सेना ने ईरान के उत्तरी भाग पर अमेरिका तथा ब्रिटेन की सहमति से कब्जा कर लिया। युद्ध के पश्चात अमेरिका व ब्रिटेन ने अपनी सेनाएँ तत्काल हटा ली, किंतु सोवियत संघ ने अपनी सेना वापस बुलाने से इनकार कर दिया। इससे पूर्व और पश्चिमी खेमों में अविश्वास और बढ़ा। हालाँकि कुछ समय पश्चात संयुक्त राष्ट्र संघ और विश्व जनमत के दबाव में आकर रूस ने उत्तरी ईरान से अपनी सेनाओं को हटा लिया। चौथा, इसमें तुर्की पर रूसी दबाव। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद तुर्की पर सोवियत संघ ने इस बात के लिए दबाव डाला कि वह बासफोरस तथा कुछ अन्य भूभागों पर सैनिक अड्डे बनाने दे। पश्चिमी राष्ट्र सोवियत संघ के इस बढ़ते हस्तक्षेप और प्रभाव को कैसे सहन कर सकते थे? तो उन्होंने रूस को चेतावनी दी कि तुर्की पर किसी भी प्रकार का दबाव या आक्रमण सहन नहीं किया जाएगा और मौका पड़ने पर मामले को संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद में उठाया जाएगा। नेक्स्ट है पांचवा, इसमें सोवियत संघ द्वारा जर्मनी पर बोझ लादना। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जर्मनी के हमले से रूस को अपार हानि हुई। इस कारण याल्टा सम्मेलन में स्टालिन ने जर्मनी से क्षतिपूर्ति के रूप में 20 अरब डॉलर की मांग रखी। अमेरिकी राष्ट्रपति रूजवेल्ट ने इस मांग को आगे वार्ता के रूप में स्वीकार किया। इसका स्टालिन ने सीधा अर्थ यह लगाया कि उसकी मांग मान ली गई है। युद्धोपरांत क्षतिपूर्ति संबंधी प्रावधानों का अनुचित लाभ उठाते हुए रूस ने जर्मनी के उद्योग अस्त व्यस्त कर कीमती मशीनों का अपने देश में स्थानांतरण आरंभ कर दिया। इससे जर्मनी की अर्थव्यवस्था चरमराने लगी। परिणाम स्वरूप ब्रिटेन और अमेरिका को मजबूरन जर्मनी को भारी धनराशि सहायता प्रदान करनी पड़ी। जर्मनी के प्रति सोवियत संघ के इस कड़े रुख के कारण पश्चिमी देशों का नाराज होना स्वाभाविक था और इस मामले ने शीत युद्ध में आग में घी का काम किया। नेक्स्ट है रूस द्वारा बार बार वीटो का प्रयोग किया जाना। संयुक्त राष्ट्र संघ जैसे विश्व संगठन में उस समय अमेरिका और सोवियत संघ के बीच टकराव पैदा हो गया, जब पश्चिमी देशों ने संख्यात्मक शक्ति तथा अन्य तरीकों से इस संगठन पर अपना वर्चस्व जमाना आरंभ किया। रूस ने यह माना कि अमेरिका अपने राष्ट्रीय हित पूरा करने के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रयोग कर रहा है। यह महसूस कर सोवियत संघ ने पश्चिमी देशों के प्रस्तावों के विरुद्ध सुरक्षा परिषद में खुलकर बार बार वीटो का प्रयोग कर कार्रवाई में अड़ंगे लगाना आरंभ कर दिया। इससे पश्चिमी देश नाराज हो गए और उन्होंने रूस विरोधी कार्रवाई और तेज कर दी।
सातवां इसमें बर्लिन की नाकेबंदी। सोवियत संघ द्वारा बर्लिन की नाकेबंदी से दोनों महाशक्तियों के बीच शीत युद्ध में तनाव और उग्रता आ गई। जून 1948 में लंदन प्रोटोकॉल का अतिक्रमण करके रूस ने बर्लिन एवं पश्चिमी जर्मनी के मध्य की सभी रेल, सड़क तथा जल यातायात बंद कर दिए। इतना ही नहीं, उसने हजारों निहिर जर्मन युद्धबंदियों और नागरिकों को उनके देश लौटने से मना कर दिया। पीटर लायन ने बर्लिन की नाकेबंदी से शीत युद्ध पर पड़े प्रभाव के बारे में लिखा है कि यद्यपि रूस की बर्लिन नाकेबंदी असफल सिद्ध हो गई और मई उन्नीस सौ उनचास में इस नाकेबंदी को समाप्त कर दिया गया, परंतु इस घटना का एक गंभीर परिणाम यह निकला कि अब सोवियत संघ का विरोध करने के लिए अमेरिका तरह-तरह के सैनिक संगठनों की स्थापना करने की दिशा में सक्रिय हो गया। आठवां, अमेरिका में रूस द्वारा साम्यवादी गतिविधियाँ भड़काना। 1945 के आरंभ में ही सामरिक सेवा के अधिकारियों ने पाया कि उनकी संस्था के अनेक गोपनीय दस्तावेज साम्यवादी संरक्षण से चले गए। अमरेशिया नामक मासिक पत्रिका के फिलिप जोसेफ के हाथों पहुँच जाते हैं। इससे चिन्हित होकर अमेरिकी सरकार ने कनेडियाई शाही आयोग, कनेडियन रॉयल कमीशन को इस मामले की छानबीन के लिए नियुक्त किया। आयोग ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि इस जासूसी के पीछे सोवियत संघ का हाथ है। कनाडा का साम्यवादी दल सोवियत संघ की एक भुजा है। उसने यह भी सनसनीखेज रहस्य उद्घाटन किया कि कम से कम विश्वास के पद पर कार्यरत 23 कनाडावासी, जिनमें एक विधायक और एक प्रमुख परमाणु वैज्ञानिक भी शामिल है, साम्यवादी गुट के एजेंट हैं तथा उन्होंने मास्को को परमाणु भेद व यूरेनियम के नमूने भेजे। सोवियत संघ की ऐसी जासूसी कार्रवाई से अमेरिका सहित पश्चिमी देशों में उसके प्रति गहरे विक्षोभ की भावना उठ खड़ी हुई। अब देखेंगे शीत युद्ध के दौरान अमेरिका व रूस द्वारा अपनाए गए प्रमुख साधन। सबसे पहला है सांस्कृतिक गुटफैस, सॉरी सांस्कृतिक घुसपैठ। दोनों महाशक्तियों ने विश्व के अन्य देशों में एक दूसरे के प्रभाव को समाप्त करने के लिए सांस्कृतिक घुसपैठ आरंभ की। विभिन्न सांस्कृतिक संगठनों का निर्माण किया, पुस्तकालय व वाचनालयों की स्थापना की, फिल्म दिखाने के जरिए संपन्न किया। <clears throat> दूसरा है विचारधारा का प्रचार। दोनों महाशक्तियों ने विश्व में जमकर अपनी विचारधारा का साहित्य तथा अन्य प्रकार के प्रकाशनों द्वारा प्रचार आरंभ किया। American Reporter, American Review, Problems of Communism जैसी पत्रिकाओं का प्रकाशन और इनका मुफ्त वितरण बड़े पैमाने पर किया गया।
प्रत्युत्तर में Soviet land, Moscow News and Views, Soviet Women, Soviet Science, New Times आदि सोवियत ग्रंथों का प्रकाशन और इनका मुफ्त वितरण किया गया। दोनों पक्षों का उद्देश्य तीसरी दुनिया के देशों जैसे गुटनिरपेक्ष देशों में अपनी व्यवस्था को श्रेष्ठ और दूसरे की व्यवस्था को निकृष्ट सिद्ध करना था और इस प्रक्रिया में नेहरू जी का यह कथन सत्य प्रमाणित हुआ, जिसमें उन्होंने शीत युद्ध को लोगों के दिल और दिमाग में होने वाला रण कहा, यानी कि battle in the mind of man. तीसरा आर्थिक सहायता की आड़ में प्रभाव। दोनों महाशक्तियों ने एशिया, अफ्रीका, लैटिन अमेरिका तथा कैरेबियाई महाद्वीप देशों को आर्थिक सहायता देकर उनकी आंतरिक राजनीति व विदेश नीति को प्रभावित करना चाहा। भारत, मिस्र और इंडोनेशिया जैसे अनेक देश औपनिवेश औपनिवेशिक गुलामी का जुआ उतारने के बाद आत्मनिर्भर आर्थिक विकास का मार्ग चुन रहे थे, परंतु पूंजी और समुचित तकनीक के अभाव में उन्हें समर्थदाता का मुँह ताकना पड़ रहा था। इनको मिलने वाली तमाम आर्थिक सहायता शीत युद्ध के तर्क से अनुशासित होती रही। 1950-51 में भारत ने जब खाद्यान्न की याचना की तो उसे अमेरिका के हाथों बुरी तरह तिरस्कृत होना पड़ा और इसी तरह मिस्र में स्वेज संकट का उद्गम आसवान बाँध के निर्माण को लेकर उत्पन्न मनोमालिन्य से जुड़ा हुआ था। बड़े उद्योगों के क्षेत्र में इस्पात निर्माण आदि की पूरी प्रणालियों के आयात के विषय में भारत और इंडोनेशिया के अनुभव बार बार यही झलकाते हैं। नेक्स्ट है सैनिक संगठनों की स्थापना। दोनों महाशक्तियों ने सैनिक समझौते कर विश्व के अन्य देशों को अपने गुट की ओर मिलने का या मिलाने का प्रयास किया। अमेरिकी प्रवर्तित नाटो, सिएटो और सेंटो तथा सोवियत संघ प्रवर्तित वार्सा सैनिक समझौते इस सिलसिले में उल्लेखनीय है। इन सैनिक संगठनों ने शीत युद्ध की लपेट में उन देशों को भी ला दिया जो इस दंगल से बाहर रहना चाहते थे। मसलन सिएटो और सेंटो की सदस्यता पाने के बाद पाकिस्तान ने भारत की दहलीज तक शीत युद्ध पहुँचा दिया। अमेरिकी या रूसी समर नीति में पाकिस्तान का जो भी महत्वपूर्ण स्थान रहा हो, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि भारत पाक संबंधों के क्षेत्रीय संतुलन को इसने खतरनाक ढंग से गड़बड़ा दिया। इसी तरह दशकों तक अनेक देशों को विभाजित रहना पड़ा, जिसमें कोरिया, वियतनाम, जर्मनी आदि उल्लेखनीय है। नेक्स्ट है खुफिया संगठनों के षड्यंत्र। अमेरिका की सीआईए तथा सोवियत केजीबी नामक खुफिया संगठन गरीब देशों में विरोधी सरकार को गिराने तथा अपनी समर्थक सरकार को प्रतिष्ठित कराने के राजनीतिक तोड़फोड़ कार्य में सक्रिय हो गए। द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त होते होते अपदस्थ होने वाले में ईरान के प्रधानमंत्री मुसद्दिक भी थे, जिन्होंने अपने देश की तेल संपदा को विदेशी कंपनियों का राष्ट्रीयकरण कर अपने हाथों में लेने का प्रयत्न किया।
कोरिया में सिंगमान री और ताइवान में चियांग काई शेक को लौह पुरुष मानने वाले मनवाने का हठ शीत युद्ध की जरूरतों से ही प्रेरित था। नेक्स्ट है सैनिक अड्डों की स्थापना। दोनों महाशक्तियों ने अन्य देशों में एक दूसरे के विरुद्ध सैनिक अड्डे स्थापित करना आरंभ किया। Clark airbase, Subic Bay Philippines, Da Nang और कामरान में अमेरिका ने ऐसे सैनिक अड्डे बनाए, जबकि यूएसएसआर ने इथोपिया, सोमालिया में सोकोत्रा जैसी जगह पर सैनिक अड्डे स्थापित किए। लास्ट इसमें शैक्षणिक क्षेत्र में गुटबहस। दोनों महाशक्तियों ने अन्य देशों के शैक्षणिक जगत को भी प्रभावित किया। अमेरिका ने फुल ब्राइट छात्रवृत्ति शुरू की तो सोवियत संघ ने पैट्रिस लुमुम्बा विश्वविद्यालय में शैक्षिक आदान प्रदान कार्यक्रमों के तहत अन्य देशों अन्य देशों के छात्रों, अध्यापकों और विद्वानों को अध्ययन अध्यापन के लिए अपने यहाँ बुलाया तथा अपने नागरिकों को वहाँ भेजा। Thank you.